नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। अभी आप स्क्रीन पर एक पेपर देख सकते हैं और ये जो पेपर है electrician ट्रेड का पेपर है, प्रैक्टिकल का। जी हाँ, आप ध्यान से देख लीजिए। और ये सेकेंड ईयर का पेपर है और यहाँ पर हम सॉल्व करने वाले हैं इस पेपर को और साथ ही साथ आपको इसके बारे में पूरी जानकारी भी देंगे। आप यदि प्रैक्टिकल लिखने जाते हैं तो कैसे आपको लिखना पड़ेगा ताकि आप अच्छे अंक प्राप्त कर पाएँ। और इस पेपर को आप रट कर जाइएगा क्योंकि ये जो पेपर है पिछले साल का पूछा गया पेपर है और इस साल भी पूरा चांस बनता है कि ऐसे क्वेश्चन दिए जाएंगे। और यहाँ पर आपको देखिए समय आपको देखने को मिल जाता है, आठ घंटे का समय इसमें आपको दिया जाएगा, जिसमें टोटल मार्क आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है दो सौ पचास नंबर का आपका ये क्वेश्चन आएगा, जिसमें कम से कम आपको एक सौ पचास नंबर यहाँ पर लाना जरूरी होगा, क्योंकि साथियों इसका जो पासिंग मार्क रखा गया है वो एक सौ पचास नंबर रखा गया है। यदि आप एक सौ पचास नंबर से कम पाते हैं तो आपका बैक लग जाएगा, ध्यान रखिएगा। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप डेली इस तरह के क्वेश्चन प्राप्त करना चाहते हैं और पेपर से संबंधित जानकारी पाना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे दबाइए और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। इस तरह की आपको जानकारी इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आप यहाँ पर नोट में पढ़ें, इसमें साफ तौर पे लिखा गया है अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, जिसमें पहला क्वेश्चन यहाँ पर कहा जा रहा है स्टडी डायरेक्ट ऑनलाइन, और ये डी ओ एल की बात करें, मतलब कि डायरेक्ट ऑनलाइन की बात करें स्टार्टर की। In perform and experiment to demonstrate starting and three phase squirrel cage induction motor with it. कहने का मतलब ये डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर की बात कर रहा है तो उसका अध्ययन करें और इसके साथ थ्री चरण स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर की शुरुआत को प्रदर्शित करने के लिए एक प्रयोग करें। तो ये आपको यहाँ पर लिखना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए दूसरा क्वेश्चन कह रहा है डिसमेंटल और रीअसेंबल अ हीटर, मतलब कि ये हीटर की बात कर रहा है कि हीटर को यहाँ पर जो कि इसको प्रयोग करने के अनुसार कह रहा है कि हीटर को प्रयोग करें और इसको पुनः जोड़ें। तो ये आपका दूसरा क्वेश्चन हो गया। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर कहा जा रहा है साथियों, draw a circuit diagram to study S C R A electro electric fan regulator and make a list of material required, measure and resistance and current draw drawn by, जो कि सौ वाट और दो सौ बीस वोल्ट के अंतर्गत कह रहा है हीटर का। तो आप इसको कैसे कर पाएंगे? इसका पूरा मतलब हुआ कि इलेक्ट्रॉनिक पंखे का नियमांकन के रूप में एस सी आर को यहाँ पर दिया गया, तो एस सी आर का अध्ययन करने के लिए कहा जा रहा है और एक सर्किट आरेख बनाने के लिए कहा जा रहा है, जिसमें साथियों यहाँ पर एक आवश्यक सामग्री का सूची भी बनाने के लिए कहा जा रहा है और साथ में सौ वाट सॉरी एक हज़ार वाट दिया गया है, एक हज़ार वाट 220 वोल्ट हीटर द्वारा जो कि खांचे का प्रतिरोध और करंट की मापने की भी बात कर रहा है। तो चलिए इसका प्रयोग करते हैं फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड का। तो पहला प्रयोग आपके सामने, जो कि आपका पहला प्रयोग यहाँ पर हम सॉल्व करने वाले हैं, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर के बारे में, इसका अध्ययन करने के लिए। और यहाँ पर जो कि थ्री चरण स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर की शुरुआत को प्रदर्शित करने के लिए भी बात कर रहा है। तो सबसे पहला प्रयोग यहाँ पर सॉल्व करते हैं। तो साथियों आपके सामने यहाँ पर सबसे पहला प्रयोग है, आप ध्यान से देखिएगा, जिसमें आपको पहला हेडिंग दागना है three phase squirrel induction motor तथा स्लिप रिंग मोटर को चलाना तथा दिशा बदलने का अभ्यास करना। तो क्वेश्चन में आपसे केवल ये पूछा जा रहा है कि डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर का अध्ययन करें और उसके थ्री चरण स्क्वायरल के इंडक्शन मोटर की शुरुआत को प्रदर्शित करने के लिए एक प्रयोग करें। तो आप यहाँ पर ये उद्देश्य में लिखेंगे। इसके बाद आपको फिगर बनाने की यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी। तो फिगर आपके सामने आप ध्यान से देख लीजिएगा, फिगर थोड़ा सा हार्ड है, फिर भी आपको बनाना पड़ेगा क्योंकि नंबर पाना है और ये आपका सौ नंबर का क्वेश्चन रहेगा, ध्यान रखिएगा। तो आपको बनाना पड़ेगा ये, इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आप यहाँ पर प्रैक्टिस कर पाएँ, आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद साथियों आप यहाँ पर सामग्री में लिखेंगे, सामग्री हेडिंग आप दागेंगे और उसमें लिखेंगे PVC wire, testing lamp, series testing board, fuse तार लैंप और इसके बाद 100 और यहाँ पर 200 वाट का टेप आपको ज़रूरत पड़ेगी लैंप की और यहाँ पर टेप रोल की भी ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद यहाँ पर आवश्यक उपकरण और सामग्री में आप नीचे वाले चीज़ को भी लिख सकते हैं, जैसे कि प्लायर की ज़रूरत पड़ती है, कटिंग प्लायर की ज़रूरत पड़ती है, नोज प्लायर की ज़रूरत पड़ती है, इंडक्शन मोटर की ज़रूरत पड़ती है, स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर की ज़रूरत पड़ती है, एमीटर की और वोल्ट मीटर की, और इसमें आपका आ जाता है स्विच जो कि, और यहाँ पर आपका electrician चाकू भी आ जाएगा, फेज टेस्टर भी आ जाएगा। तो ये सभी जो चीज़ें रहेगी आपका आवश्यक उपकरण और सामग्री में आपका रहेगा। इसके बाद आपका विधि या आप कार्यविधि लिखें या विधि लिखें, आपका हेडिंग रहेगा कार्यविधि या आप विधि लिखें। इसके बाद इसमें आपको सारी चीज़ें आपको क्रम वाइज लिखना है, जैसे कि पहले D O L starter L one, L two, L three line में और M one, M two, M three motor को जोड़ें। इसके बाद किसी भी एक फेज को सीरीज में एमीटर जोड़ें, धारा नोट करें, वोल्ट मीटर को दो फेजों को के आर पार जोड़ें और वोल्टेज नोट करें। और फाइव नंबर पे रहेगा मेन स्विच को ऑन करो, स्टार्टर के ऑन बटन को दबाओ। और सिक्स नंबर पे रहेगा मोटर को घूमने की दिशा नोट करो। और सेवन नंबर पे रहेगा मोटर घूमने की दिशा बदलने के लिए मेन स्विच के कोई दो फेज आपस में बदल दो। तो ये सभी चीज़ें आपको लिखना पड़ेगा। टोटल आप पाँच लिखिएगा, आपको नंबर मिल जाएगा, ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, जितना यहाँ पर ज़रूरत है उतना ही आप कीजिए, आप अच्छे अंक प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद साथियों आपका अगला हेडिंग रहेगा सावधानियाँ। जी हाँ, सावधानियां में आपको ये लिखना होता है, जैसे कि आपने इस प्रयोग को किया तो आपने किन किन बातों को ध्यान में रखते हुए प्रयोग किया और आपका ये प्रयोग सफल रहा, उसके बारे में आपको लिखना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना है सभी जोड़े कसे तथा साफ होने चाहिए। दूसरी बात, स्लिप रिंग मोटर की गति धीरे धीरे होनी चाहिए। और तीसरी बात, मेन स्विच में फ्यूज तार सही गेज का होना चाहिए। और फोर नंबर पे आपको लिखना है सभी कंट्रोल गियर टेस्ट करके लगाए चाहिए। तो ये आपका जो हो गया साथियों सावधानियां में हो गया। सावधानियां लिखने के बाद आपका अगला हेडिंग पड़ेगा परिणाम का। जी हाँ, परिणाम हेडिंग लिखिएगा और आपको लिखना पड़ेगा डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर का अध्ययन कर किया और इसके साथ ही थ्री चरण स्क्वायरल के इंडक्शन मोटर की शुरुआत को प्रदर्शित किया और ये जो प्रयोग रहा सफल रहा, मतलब कि ये जो प्रयोग है सफलतापूर्वक हमने अध्ययन किया। तो ये आपका जो होगा परिणाम में हो जाएगा और ये आपका सौ नंबर का क्वेश्चन समाप्त हो गया। इसमें जो ज़्यादातर यहाँ पर आपको जो समय लगेगा वो आपको यहाँ पर इसका जो स्केच बनाने के लिए कहा गया ये आपका लगेगा, जो कि इसको आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। जिसमें साथियों यहाँ पर आपको स्टॉप और यहाँ पर स्टार्ट बटन को भी दिखाना पड़ेगा, सप्लाई भी दिखाना पड़ेगा और इसका जो यहाँ पर three phase slip ring induction motor इसको भी आपको दिखाना पड़ेगा। तो ये इसको आप बना लीजिएगा, स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद साथियों क्वेश्चन में देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिसमें यहाँ पर कहा जा रहा है डिसेंबल एंड रीअसेंबल ए हीटर की बात कर रहा है, मतलब कि हीटर को तोड़े और पुनः जोड़े। तो चलिए इसका प्रयोग आपको बताते हैं कैसे आपको लिखना है। प्रयोग संख्या दो, ये आपका जो क्वेश्चन है ये भी आपका जो है सौ नंबर का क्वेश्चन है, तो ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए यहाँ पर देखिए, जो कि यहाँ पर हीटर की बात करें तो आप यहाँ पर सबसे पहले जो हेडिंग दागेंगे उद्देश्य दागेंगे और उसमें आपको लिखना है बिजली की प्रेस को चेक करना व एलिमेंट बदलना, और इसमें आपको कि एक यहाँ पर बताना है, यहाँ पर आपको ये चीज़ को बना देना है और दूसरी आपको ये दो आपको फिगर बनाने की जरूरत पड़ेगी, बाकी आप इसको नत बनेगा, ज़्यादा समय लगेगा, कोई भी फायदा नहीं होगा। तो आप दो चीज़ का बनेगा, यहाँ पर जो एलिमेंट है उसका और जो यहाँ पर आयरन है उसका आप बनाइएगा, ये दो चीज़ें आप बनाइएगा, बाकी आपको नंबर मिल जाएगा। अब साथियों यहाँ पर आपको इतने करने के बाद अब जरूरत पड़ेगी आपको अगली हेडिंग की, जिसमें आपको लिखना है आवश्यक उपकरण और सामग्री या औजार उपकरण एवं सामग्री का हेडिंग दीजिएगा। और इसमें साथियों आपको लिखना है कम्बिनेशन प्लायर, इंसुलेशन पेचकस, विद्युत प्रेस और इसमें आपको स्पिनर सेट और यहाँ पर मल्टीमीटर, पीवीसी और यहाँ पर आपको विद्युत प्रेस एलिमेंट और सेस टेस्टिंग बोर्ड, ये सभी चीज़ें आपको लिख देना है, जो कि आपका औजार उपकरण एवं सामग्री में रहेगा, ध्यान रखिएगा। इसके बाद आपको जरूरत पड़ेगी कार्यविधि लिखने की, या आप विधि भी लिख सकते हैं हेडिंग दाग कर, और इसमें आपको वही चीज़ें लिखना है जैसे कि आपने प्रयोग किया तो सबसे पहले आपने क्या किया, उसके बाद आपने क्या अटैच किया, उसके बाद आपने किन बातों को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ाया, ये सभी चीज़ें आपको लिखना है। जैसे कि यहाँ पर ध्यान से देखिए, इसमें लिखा गया सभी सामान लेकर कार्यस्थल पर जाएं, इंसुलेशन कम्बिनेशन प्लायर पेचकस स्पिनर की सहायता से प्रेस को खोलें एलिमेंट को सीरीज टेस्टिंग बोर्ड से चेक करें, यदि खराब हो तो बदल दें और थर्मोस्टेट स्विच सेट को टेस्टिंग बोर्ड से सप्लाई दें। ये सभी चीज़ें आपको लिखनी होती है। अब यहाँ पर अगली हेडिंग आपकी पड़ेगी सावधानियाँ, और सावधानियाँ में आपको वही चीज़ें लिखना है जो कि आप प्रयोग करते समय आप ध्यान में रखते हुए प्रयोग किया और आपका प्रयोग सफल हुआ, गलत नहीं हुआ। तो इसमें आपको यहाँ पर लिखना है सदा तीन कोर तार वाली तार कास को काम में लानी चाहिए और जिनकी तीसरी तार प्लग शू तथा कनेक्टर में भी अर्थ के लिए रखनी चाहिए और तीन कोर तार में लाल तथा काली लाइन लाइन से होनी चाहिए और हरी तार अर्थ के लिए होती है। दूसरी चीज़ मैंने यहाँ पर लिखा है गर्म प्रेस के नीचे तार आने से बचना चाहिए और तीसरी बात प्रेस अधिक गर्म नहीं करना चाहिए, इससे सोल प्लेट पर चढ़ी निकल प्लेटिंग जल जाती है। तो ये आपको चीज़ें लिखना, तीन ही आपको लिखना है, आपको नंबर मिल जाएगा। अब साथियों इसके बाद आपका जो हेडिंग पड़ने वाला है वो आपका यहाँ पर अंतिम हेडिंग होगा परिणाम का। जी हाँ, अब आपको इसमें क्या लिखना है, इसमें ध्यान रखिएगा आपको लिखना है कि ये जो प्रयोग है आपने सफलतापूर्वक किया और ये आपका जो प्रयोग है ये आपका सफल रहा। ये आपका जो हो जाएगा सौ नंबर का रहेगा, दो सौ नंबर हो गया। अब यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन बचता है, जो कि ये जो लास्ट क्वेश्चन है साथियों ये आपका पचास नंबर का क्वेश्चन आएगा। आप यहाँ पर देखिए, जिसमें क्वेश्चन में यहाँ पर ये पूछा जा रहा है कि draw a circuit diagram to study S C R a electronic fan regulator and make list of material required. मतलब कि सभी जो यहाँ पर इसमें आपको जिस चीज़ का मटेरियल का प्रयोग करें सभी चीज़ों को आपको लिखना है एक लिस्ट के अनुसार। और दूसरी बात इसमें आपसे कहा जा रहा है कि रेजिस्टेंस एंड सर्किट ड्रॉन बाई, जो कि यहाँ पर एक हज़ार वाट और 220 वोल्ट हीटर की बात भी कह रहा है, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक पंखे की बात कर रहा है, जिसमें साथियों नियमांक के रूप में एससीआर का अध्ययन करने के लिए भी कहा जा रहा है। और दूसरी चीज़ एक सर्किट आरेख बनाने की भी बात कर रहे हैं, जिसमें आपको सभी सामग्री को लिखना है, जो भी आपने सामग्री इस प्रयोग में उपयोग किया वो सभी चीज़ों को लिखना है। और साथ में आपका 1000 वाट 220 वोल्ट हीटर का भी यहाँ पर बनाने के लिए कहा रहा है, जो कि इसे इसमें आपका यहाँ पर प्रतिरोध और करंट की माप भी कहा जा रहा है। तो चलिए इसको यहाँ पर सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। तो क्वेश्चन नंबर तीन आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले आप देखिएगा पंखे की बात करें तो आपको पंखा हेडिंग दागना है, जो कि यहाँ पर सॉरी उद्देश्य हेडिंग दागना है। और इसमें आपको लिखना है बिजली के पंखे को टेस्ट करना और दोष दूर करना। तो बिजली के पंखे का आप इस तरह फिगर भी बना सकते हैं। और जो इसमें रेगुलेटर का यहाँ पर पूछा गया है, जो रेगुलेटर का और यहाँ पर एससीआर का आरेख बनाने के लिए, तो इसका आप ये भी बना सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो रेगुलेटर को आपको दर्शाने के लिए ये जो फिगर है आपको बनाना पड़ेगा। और साथ में जो यहाँ पर आपसे जो पूछा गया ये सभी चीज़ें आपको दर्शानी पड़ेगी। तो यहाँ पर आप इसको बनाइएगा, आप इसको छोड़ दीजिएगा, ठीक है, ये चीज़ें छोड़ दीजिएगा, आपका ये बना देंगे, आपका काम हो जाएगा इस चित्र वाला, ये काफ़ी ईजी है। इसके बाद साथियों आप आएंगे तो अगला हेडिंग आपको नीचे यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसमें औजार, उपकरण और सामग्री का हेडिंग आपको दागना पड़ेगा। और इसमें आपका रहेगा कम्बिनेशन प्लायर, इंसुलेशन पेचकस और यहाँ पर आपका रहेगा हथौड़ा। इसके बाद सेंस टेस्टिंग बोर्ड रहेगा, पंखा रहेगा, ग्रीस रहेगा और यहाँ पर केरोसिन रहेगा। इसके बाद यहाँ पर फ्लेक्सिबल तार रहेगा। अब यहाँ पर अगला हेडिंग आपका पड़ेगा कार्यविधि का। कार्यविधि में आप उन्हीं सभी चीज़ों को लिखेंगे जिसकी यहाँ पर लिखा गया है, जैसे कि आप ध्यान रखिएगा, सभी सामान लेकर कार्यस्थल पर जाए, सिंगल फैन की ब्लेड में नट हो तो स्पैनर या पेच से खोलकर पंखे से दूर व्यवस्थित रखें और पंखे के प्रत्येक भाग को पूर्ण रूप से खोलें। ये सभी चीज़ें आपको लिखनी होती है। अब साथियों यहाँ पर अगला हेडिंग आपका पड़ेगा सावधानियाँ का, जिसमें आपको यहाँ पर लिखना इस प्रयोग को करते समय आपने किन किन बातों को ध्यान में रखा जो कि आपका प्रयोग सफल रहा। तो यहाँ पर पहला आपका इसमें लिखा जाएगा, पंखे के किसी भाग के ऊपर पेचकस, प्लास या हथौड़े से चोट नहीं लगानी चाहिए। दूसरी बात, पंखे के दोनों कवर के पेच कसते समय सभी पेचों की चूड़ी समान रूप से कसनी चाहिए। और तीसरी बात, ऊपर रोड व स्टेटर की सॉफ्ट के माध्यम से लोफिंग पिन सही लगानी चाहिए। तो ये आपकी जो हो जाएगा साथियों, ये सावधानियां में हो जाएगा। अब इसके बाद जो आपका अगला हेडिंग पड़ेगा वो परिणाम का पड़ेगा, आपका रिजल्ट क्या निकल के आया। तो आप इसमें साफ तौर पे लिखेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक पंखे नियमांक के रूप में एससीआर का अध्ययन और सर्किट आरेख बनाए और आवश्यक सामग्री की सूची बनाएं और ये जो प्रयोग रहा सफल रहा। तो इस तरह आपका तीन क्वेश्चन हो जाएगा और ये क्वेश्चन आपका मात्र पचास नंबर का रहेगा, क्योंकि इसमें यहाँ पर ज़्यादातर आपको समय नहीं लगेगा। तो इस तरह आप आसानी से प्रयोग लिख सकते हैं। यदि आपको जानकारी पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ITI से जुड़ी आपको हर एक जानकारी इस चैनल के माध्यम से दी जाती है।